हेलो फ्रेंस मैं अनुए अनुके रिंदेशी ब्लाग मैं आपको साथ करते हूं आज हमारे खेट में गरना बोया जाएगा इसलिए हम लोग खेट को जा रहे हैं और देख सकते हैं पे लश्मी ठेलिया पे बैट कर जा रही हैं और यहां पे हम खेट मौच चुके हैं और आपको गाओं के ऐसे में काई की सारी जानकारियां देने वाले हैं और यहां पे देख सकते हैं लच्मी बत हुआ भीन रही हैं लच्मी कितनी बत हुआ भीन ली हम बन जाएगी घर में और यहां पे हमारे दादा जी भी खाट को बो रहे हैं और चाचु लोग सभी लोग ख आप उसे देखते ही रह जाएंगे और देख सकते हैं लगबग लगबग पूरे खेट में खाट बोही चुकी है और वहां पे मारे जाजादी बैठे हुए हैं यह मारे पूपादी आजाए थे उस दिनों पहले और यह जो साइड में आपको गन्ना दिख रहा है इसी गन्ने क कि मजब से पूरे खेट में गन्ने को बॉया जाएगा देख सकते हैं लच्मी की बत्वा भी पूरी हो चुकी है किस परकार से बीन रही है देखिए लच्मी लच्मी क्या देखती आ रही हो देखिए क्या देखती देखती आ रही है इतने ध्यान से ध्यान उसी में लगा बत्वा पूरा बीन लेना फिर घड़ चलना वरना ममी पीटेंगी तुम्हें कितना बीन लिया ये बीन क्या रही हो पहले ये तो बताओ सर शोक की बत्वा हाँ ऐसे सही से रख लो वरना गिर जाएगा हाँ इस परकास से अच्छे से रख लो गिर जाएगी तुम्हाई बत्वा और अब लगभग लगभग पूरे खेट में पढ़ चुकी है खाग तो फ्रेंस अगर आपको पहले से इने फ्रेंस कुन के बारे में पता था तो कमेंट बोलना यानि कि नो बोलना और मैं आदको बता देती हूं कि पूरे खेट में जब बू जाएगा एगना तो हाथों से नहीं बल्कि चट्टर के मदद से इसमें मेड़े बनाई जाएंगी पहले जमाने में क्या होता था यानि जो होते थे फावड़े वागारा से खेटों मे मेड़े बनाई जाती थी और अब तो सब लगता निक्षिटी आ चुकी है तो टट्टर से इसमें मेड़े बनाई जाएंगी लचमी अब ये क्या बीन रही हो तुम सर्सों अगर इधर से सियार आ गया तो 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 तुम्हें उठा कर ले जाएगा नहीं आएगा ये राशाग लख लो अपने पास ये साग रख लो और लोगी लो बस इतना ही है अब फेकना मत उसे ठीक है तो लचमी पूरी बत हुआ बील देना तब को चलना घर ठीक है अब चलो घर को भी कि अभी बीडियो अगर आपको ये वीडियो चाले तो वीडियो को लाइक्स और सब्सक्राइब करना थैंक्स पर वाचिंग